Hello students, welcome to my English Pitman shorthand channel. तो मैं आज आपको shorthand पढ़ाने आया हूँ। मैं और आपको पूरे चैप्टर सीक्वेंस वाइज पूरे चैप्टर वन बाय वन करके आपको मैं पूरा एक्सप्लेन करूँगा, कैसे आउटलाइन बनती है, shorthand kya hota hai, क्या नहीं होता। मैं चैप्टर वन से आपको पूरा एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट, अगर आप shorthand सीखना चाहते हैं तो आप मेरी पूरी पूरी वीडियो लाइन से देखें। तो मैं चैप्टर वन शुरू करने जा रहा हूँ। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ shorthand होता क्या है। तो shorthand shorthand क्या होता है, जैसे कि हम लोग को कोई डिक्टेशन दे, जैसे हम लोग कोई चीज़ भी लॉन्ग हैंड में लिखेंगे, जैसे हमने लिखा shorthand, तो इसको हमने लिखने में कम से कम दो से तीन सेकंड हमारा समय गया। तो हम इसी को shorthand एक ऐसी लैंग्वेज होती है, मतलब ऐसा आर्ट होता है जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है कुछ भी। तो हम जैसे shorthand में shorthand को लिखेंगे तो ऐसे लिख देंगे, तो ये हो गया shorthand. तो इससे हमारा टाइम बचा। तो वैसे ही आपको बहुत से जुडिशियल ऑफिस में आपकी पोस्ट होती है, स्टेनोग्राफर या पी ए पी एस, तो उसमें आपको जजेस डिक्टेशन देते हैं, तो आपको शॉर्ट फॉर्म में लिख के उसको ट्रांसक्राइब करना पड़ता है कंप्यूटर में। तो जो कि आप लॉन्ग हैंड में लिखेंगे इतना समय होता नहीं है जजेस के पास कि आपको डिक्टेशन दें, आप धीमे धीमे लिखें। तो इसीलिए shorthand एक ऐसी चीज़ बनाई गई है जिससे आप स्पीड में कोई भी चीज़ लिखा जा सके। तो shorthand मतलब ये होता है shorthand का बेसिक रूल। ये ज़रूरी नहीं है सिर्फ हाई कोर्ट या कोर्ट में वैकेंसी आती है, वैकेंसीज के एस एस सी या सेंट्रल लेवल में, रेलवे में, हर जगह इसकी वैकेंसी आती है। शॉर्ट शॉर्ट हैंड आपको मैक्सिमम सारे एग्जामों में इसकी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको बताता हूँ तो shorthand होता क्या है। जैसे आप स्टेनोग्राफर सुनते हैं तो स्टेनोग्राफर कैसे बनता है, तो जैसे फोटोग्राफर होता है, ठीक ना, जो फोटो क्लिक करता है उसको क्या बोलते हैं, फोटोग्राफर बोलते हैं, ठीक ना। तो वैसे ही जो shorthand लिखता है उसको क्या बोलते हैं, स्टेनोग्राफर। जो shorthand लिखता है उसको बोलते हैं स्टेनोग्राफर, ठीक है। ये मैं आपको बेसिक चीज़ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप जिस किसी चीज़ की भी तैयारी करें तो आपको उतना बेसिक पता होना चाहिए उसके लिए उस क्या होता है। कोई आपसे पूछ ले भाई shorthand क्या होता है तो आप क्या बताएंगे, तो आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि क्यों हम लोग ये सीखते हैं, ठीक ना। अगर आप कोई वर्ड जैसे लॉन्ग हैंड में लिखेंगे हंड्रेड वर्ड्स तो आप बहुत समय लगेगा, तो वैसे ही आप shorthand में लिखेंगे तो आपको बहुत कम टाइम में लिख के उसको ट्रांसक्राइब कर देंगे। तो ये सब shorthand का यूज़ होता है। तो अब मैं टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आता हूँ चैप्टर वन पे, ठीक है। मैं आपको पूरा एक एक चैप्टर करके पढ़ाने वाला हूँ, तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। आपको कोई ऑफलाइन कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी ज़रूरत नहीं है। तो मैं चैप्टर वन शुरू करता हूँ, ठीक ना। तो चैप्टर वन, तो चैप्टर वन क्या नाम है इसका, the consonants. Consonants. अब आप इंग्लिश पढ़े होंगे तो उसमें आपको पता होगा कि कितने वॉवल होते हैं, कितने कॉन्सोनेंट होते हैं। तो इंग्लिश में कितने ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट होते हैं, ओके, ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट होते हैं, ठीक। और इसमें पांच वॉवेल होते हैं इंग्लिश में, ए ई आई ओ यू। तो वैसे shorthand में कॉन्सोनेंट वॉवेल सब होते हैं। तो चैप्टर वन इसका नाम ही है कॉन्सोनेंट। तो मैं आपको shorthand की कॉन्सोनेंट बताने वाला हूँ क्या क्या होते हैं।
तो आप कोई इसका एक रूल होता है, मैं उससे आपको एंगल वाइज समझाऊंगा कि कैसे इसका समझा जाता। तो समझ लीजिए कि आपने सर्कल बना लिया, ठीक, उसको मैंने टू पीस में कट कर दिया, ठीक। अब देखिए मैं आपको इसमें स्ट्रोक निकालूंगा क्या होता है। तो पहले जो ये ये स्ट्रेट लाइन है और ये, तो ये जो एंगल बन रहा है, ये एंगल आप देख सकते हैं। तो ये जो आउटलाइन है ये देख सकते हैं आप, एंगल ऐसे गया है, ठीक, ऐसे बना है, ठीक। तो ये क्या, ये बोलते हैं पी, ठीक। तो इसी से सारे स्ट्रोक निकलेंगे। अब ये देखिए ये आया तो ये क्या हो गया, ये होता है टी, ठीक। और आप देखेंगे ऐसे आएगा, ये हो गया ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल से क्या निकल गया पी, ठीक। ये राइट एंगल आया, इससे क्या निकल गया टी। अभी जो एक्यूट एंगल आएगा ये वाला, ये क्या हो जाएगा, इसको बोलते हैं चे, ओके। और जो ये आप देखेंगे ये वाला एंगल, सिर्फ लाइन ऐसे होगी, तो इसको क्या बोलेंगे, के, ठीक। अभी डार्क लाइट क्या होता है क्या नहीं होता, मैं आपको एक एक स्टेप करके सब समझाऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने एंगल से आपको समझा दी, ऑब्ट्यूस एंगल तो पी, टी आया तो ये 90 डिग्री आया तो टी, और जब एक्यूट एंगल आया तो सी एच ए बोलते हैं इसको। और जब ऐसे लाइन आएगी तो क्या बोलेंगे आप इसको, के बोलेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने ऐसे कट किया तो ये आया। अब एक जब मैंने सर्कल ऐसे बनाया, इसको ऐसे कट किया, तो अब ये जो एंगल, ये वाला पोर्शन निकलेगा, ये वाला, ये, ये, ये और ये, ठीक। तो ये जब ऐसे बनाएंगे तो ये देखिए ऐसा पोर्शन निकल रहा है ना सर्कल का, तो ये क्या होता है, एल आ जाता है, ठीक। और जब ये डाउनवर्ड ऐसे आता है, ऐसे, ये देखिए ऐसे आया, तो ये क्या हो जाता है, आर हो जाता, ठीक। और जब ये ऐसे आएगा इस एंगल से, तो ये क्या हो जाता है, एफ हो जाता। ये क्या हो गया आपका, एफ हो गया। और जब ऐसे आता है तो ये आपका क्या हो जाता है, एस एच हो जाता है। तो ये मैं आपको बेसिक पूरा बता रहा हूँ, एकदम स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपको कोई भी डाउट ना आए। तो आप देख सकते हैं मैंने आपको इसी एंगल से निकाल के शब्द बनाया है। अब जो सर्कल को मैं दूसरे एंगल में कट करने जा रहा हूँ, ये किया और ये किया, तो अब जो ये पोर्शन हमारा रहेगा, ये पोर्शन, ठीक है, ये तो हमने इसको ऐसे बनाया तो ये क्या हो गया हमारा, एम हो गया, ठीक। और जब हमने इस एंगल को लिया, इस पोर्शन को लिया, तो ये हमारा क्या हो गया, इथ हो गया। क्या हो गया, इथ हो गया। जब हमने इस पोर्शन को लिया तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा। और जब हम इस पोर्शन को लेंगे तो ये हमारा क्या हो गया, एन हो गया। तो ये Consonant इतने ही नहीं होते, और भी होते हैं। मैं आपको स्टेप स्टेप पूरा मैं ये बताऊँ कि ये इस मतलब ये ऐसे कांस्टेंट ही आए कहाँ से, मैं आपको ये अभी बेसिक बता रहा हूँ। तो उसके बाद आपको मैं बताऊँगा कितने कांस्टेंट होते हैं और किसको कैसे क्या बनाया जाता है, ठीक ना। मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक बिल्कुल ईजिली समझ आ रहा होगा, ठीक। तो मैं नेक्स्ट आपको अब बताने वाला हूँ टोटल कितने Consonant होते हैं और कैसे बनते हैं, ठीक। आप देखते जाइए आराम से।
तो आप देख सकते हैं पहला Consonant kya hota hai shorthand में। ये मैंने बनाया पी, ये क्या हो जाता है पी। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, वही ऑब्ट्यूस एंगल वाला। और जब हम इसी को डार्क कर देंगे, इसी को जब हम पी को डार्क कर देंगे तो ये क्या बनेगा, बी। इसको पढ़ने का इसलिए मैं प्रोनाउंसिएशन वाला लिख रहा हूँ कि क्या प्रोनाउंसिएट करेंगे, तो इसको क्या भी लिखेंगे, बी लिखेंगे। अब जैसे ये लिखे ये 90 डिग्री वाला, तो अभी मैं आपको टी बताया था, ठीक है। और जब इसी को डार्क ऐसे पेन तेज से ऐसे दबाएंगे तो इसको क्या लिखेंगे, डी लिखेंगे, ठीक। वैसे ही जब अभी ऑप्टिव क्या बोलते हैं एक्यूट एंगल बनाया, तो ये आपको अभी मैंने बताया इसको चे बोलते हैं। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, चे। कांस्टेंट ये नहीं आएगा, कांस्टेंट ये नहीं आएगा कि आप क्या बोलते हैं जैसे इंग्लिश में ए ई पूरा ए बी सी डी ऐसा नहीं आएगा। तो ये कांस्टेंट कैसे आएगा, यहाँ का अपना shorthand का अपना ही कांस्टेंट है, ठीक। तो ये चे हो गया। और जब इसको हम ऐसे डार्क कर देंगे तो क्या हो जाएगा, जे हो जाएगा, ठीक है। और जब हम लाइन ऑन the line बनाएंगे तो ये हमारा के हो जाएगा। और जब हम इसी को डार्क कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, गे हो जाएगा, ओके। फिर उसके बाद आता है एफ। जब हम ये बनाया ऐसे तो ये हमारा क्या हो गया, एफ, ओके। जब हम इसको डार्क कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। फिर जब हम इसको टी एच बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, इथ हो जाएगा। और जब हम इसी को डार्क कर देंगे तो ये हो क्या हो जाएगा, दी हो जाएगा। और हम इधर से जब एस एस बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, ओके। और जब इसी को हम डार्क कर देंगे इसको तो ये क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा। वैसे ही हो गया, इसको क्या बोलेंगे, इस पढ़ेंगे। और इसी को जब डार्क कर देंगे तो इसको जी पढ़ेंगे, जी। वैसे ही हम एम का इसका कोई डार्क लाइट नहीं होता, तो जैसे ये बना है तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, एम पढ़ेंगे, ठीक, ओके। और इसी को हम जब एन से बनाएंगे तो इसको एन पढ़ेंगे। फिर जब हम इसको डार्क कर देंगे तो इसको क्या पढ़ेंगे, इंग पढ़ेंगे, ठीक, I N G इंग। उसके बाद जब हम ऐसे बनाएंगे तो ये क्या पढ़ेंगे, एल पढ़ेंगे। देखिए हमने एल अभी डायरेक्शन हमारा क्या था, मोशन नीचे से ऊपर था ना, तो एल हो गया। हम जब डाउनवर्ड से ऐसे बनाएंगे, अपवर्ड से डाउनवर्ड, तो ऊपर भी हम ये एल पढ़ेंगे। एल दो टाइप के होते हैं, वो आगे आप जब पढ़ेंगे तो आपको सब समझ आएगा, वो मैं धीरे धीरे आपको सब पढ़ा दूंगा। और जब आप डाउनवर्ड ऐसे बनाएंगे तो ये आर हो गया। आर मैंने अभी आपको बताया था, मैंने आपको दूसरा वाला आर नहीं बताया था, तो वो मैं आप बताने जा रहा हूँ आपको। एक आर तो ऐसे बनता है, और एक आर का डायरेक्शन क्या होता है, ये होता है एक्यूट एंगल, ठीक। ये भी आर है, ये डाउनवर्ड are है, ये अपवर्ड are. वो आगे आप जब रूल पढ़ेंगे तो वो पता चलेगा कि आपको कौन सा कब यूज़ करना है, वो भी आपको पता चल जाएगा। तो आप देख सकते हैं, अब आप बोलेंगे ये भी ऐसे बनाया आपने, और चे भी, जे भी ऐसे बनाया, जे भी ऐसे बनाया, तो इसका डिफ्रेंशिएट ये होता है कि ये एक्यूट एंगल बड़ा रहता है, ये छोटा रहता है। और इसकी डायरेक्शन देख सकते हैं आप, ऊपर से नीचे आती है और आर की डायरेक्शन नीचे से ऊपर जाती है। तो ये सब आपको बहुत डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है शॉर्ट हैंड में साइज़ है वो मैं आपको सब बताऊंगा कि कैसे साइज़ क्या बनती है। तो आप देख सकते हैं आर तक मैंने आपको बता दिया। उसके बाद अब आते हैं डब्लू पे। तो ये जब ऐसे बनाएंगे तो इसको वे पढ़ेंगे, ठीक, डब्लू बोला जाएगा। और जब ऐसे बनाएंगे तो इसको क्या बोलेंगे, ये बोलेंगे, इसको वाई बोलेंगे, ठीक। और जब एच की बात आती है तो एच ऐसे बनेगा और एक एच ऐसे बनेगा, ये डाउनवर्ड एच, ये अपवर्ड एच, ये क्या है दोनों, ये दोनों क्या है, एच है। तो इतने ही Consonants होते हैं शॉर्ट हैंड में। तो ये बेसिक कांस्टेंट है। अब मैं आपको बताऊँ कितनी साइज़ होनी चाहिए, कैसे बनता है, अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँ। तो ये आप देख सकते हैं P T J K F A S S M N इंग एल आर डब्लू वाई और एच, इतने कांस्टेंट होते हैं। मैं आपको पूरा कांस्टेंट समझा दिया हूँ। अब आपको प्लेसिंग होती है। अब देखिए क्या क्या इंपॉर्टेंट होता है शॉर्ट हैंड में। पहला तो इंपॉर्टेंट होता है क्या, डायरेक्शन, ओके। दूसरा होता है डार्क लाइट, मतलब कौन सा स्ट्रोक डार्क पड़ रहा है, बन रहा है, लाइट बन रहा है। तो पहले डायरेक्शन किस डायरेक्शन में है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है, साइज़, स्ट्रोक की क्या साइज़ हो। और फिर तो होता है पोजीशन। पोजीशन ये आपको जब वॉवल में पढ़ाऊँगा तो वहाँ पोजीशन ये वाला एक्सप्लेन आपको किस चैप्टर में करूँगा, वॉवल चैप्टर में एक्सप्लेन करूँगा। तो अभी आप डायरेक्शन देख सकते हैं, आप देख सकते हैं मैंने पी ऐसे बनाया था, ये इसका डायरेक्शन ये होना चाहिए ऊपर से नीचे, ठीक ना। एरो देख सकते हैं आप ऐसे, आप ये नहीं बना सकते कि ये ऐसे ऊपर, ये गलत है, ठीक। तो डायरेक्शन मैटर करता है, ठीक। डार्क लाइट क्यों मैटर करता है, आप इसको लाइट बनाएंगे तो ये पी होगा, जब आप इसको डार्क कर देंगे सेम आउटलाइन के तो ये क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो क्या सेकंड मैटर करा, डार्क लाइट, ओके। अब साइज मैटर करती है। अब जैसे आप इंग्लिश में कोई भी वर्ड लिखेंगे, ठीक ना, Consonants बनाए, जैसे ए बनाए, साइज़ ये क्या है, ए, ठीक। अगर आप इतना बड़ा भी बना दिए तो ऊपर भी ए, अगर आप इससे छोटा बना दिए ये भी है, ये बनाए ये भी है, ये बनाए ये भी है, जो भी आप बनाए सब क्या पढ़ा जाएगा, ए। पर शॉर्ट हैंड में ऐसा रूल नहीं होता, शॉर्ट हैंड की एक फिक्स साइज़ होती है, ठीक। तो आपको जो स्टैंडर्ड साइज़ है आउटलाइन की, मैं वो आपको बताने वाला हूँ क्या होती है। तो आप देख सकते हैं ये लाइन हमारी, ठीक, ये लाइन है। तो आपका स्ट्रोक कितना होना चाहिए, आपका ये जो ऊपर का समझ लीजिए आप, इसको तीन पार्ट में कट करें हमने, ठीक, दो पार्ट में कट किया, तो आपका जो ऊपर का इतना स्पेस है ना, इतना छोड़ दिया जाए तो हमारे आउटलाइन इतने ये साइज़ होना चाहिए हमारे आउटलाइन का, ठीक। जब पी बनाएंगे तो यहाँ से यहाँ तक होगा, टी बनाएंगे तो यहाँ से यहाँ तक होगा, ठीक। और जब चे बनाएंगे तो ऐसे होगा, जे ऐसे होगा। तो आप जब हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक होंगे तो इसकी साइज़ भी इतनी होनी चाहिए, भले वो लेटे हुए होंगे तो आपको इतनी बड़ी साइज़ होनी चाहिए, ये साइज़ ये साइज़ सेम होनी चाहिए। एम बनाएंगे तो उसकी साइज़ भी इतनी बड़ी होनी चाहिए, ठीक। तो ये आपको साइज़ भी बहुत मैटर करता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ जितना आपको अभी तक मैंने पढ़ाया आपको पूरा समझ आ रहा होगा, ठीक। तो आप, मैं आगे बढ़ता हूँ, आपको एक्सरसाइज बुक में कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है अभी मैं बताता जाऊँगा कि जिससे आपको कोई भी कोचिंग वोचिंग की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको घर बैठे ही आपको पूरा शॉर्ट हैंड पढ़ाने वाला हूँ, ठीक। आप देख सकते हैं, आप मेरे सा-, आपके सामने एक बुक खुली है पिटमैन की, आप इसको ले लीजिएगा, परचेज़ कर लीजिएगा मार्केट से, अच्छा रहेगा, वरना मैं आपको लिंक में पीडीएफ भी इस बुक की दे दूंगा जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक। आप देख सकते हैं प्रैक्टिस के लिए क्या है, पी बी ऐसे बनाया, लाइट बनाया तो पी, डार्क बनाया है तो B, okay, P T D J J. आप ऐसे ही प्रैक्टिस करिए पूरा एक्सरसाइज वन पूरे आप आउटलाइन आप देख सकते हैं। इसको एक पेज में चार चार बार करिए। जैसे आप यहाँ पी लिखें, यहाँ पे पी लिखें, उसके बाद आप इतना पूरा पी प्रैक्टिस करिए, फिर आप यहाँ बी लिखें, फिर इतना प्रैक्टिस करिए, तो ऐसे आपको याद होगा। तो आपको एक्सरसाइज वन ऐसे करनी है, ठीक। फिर आपको एक्सरसाइज टू पे आना है, तो आपको इसको रीड करना पड़ेगा। अब जैसे ये है तो आपको ये लिखा है पी, ठीक, तो आपको ऐसे ही रीड करना है। अब ये देखिए लिखा है नीचे, तो यहाँ क्या ये आर है, इसको आपको आर पढ़ना है अपने से, ठीक। तो आप क्या करेंगे, इसको आर पढ़ेंगे, फिर इसको पी पढ़ेंगे, इसको एच पढ़ेंगे, इसको डी पढ़ेंगे, इसको एच पढ़ेंगे, इसको बी पढ़ेंगे, इसको वाई पढ़ेंगे, इसको टी पढ़ेंगे, इसको चे पढ़ेंगे, इसको आर पढ़ेंगे, इसको जी पढ़ेंगे, इसको जे पढ़ेंगे, इसको गे पढ़ेंगे, ठीक ना। तो आपको ऐसे इसको प्रैक्टिस करना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको एक्सरसाइज वन और टू आपको समझ लीजिए होमवर्क है, आपको ये अपने से प्रैक्टिस करना। आपको कोई भी डाउट हो तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, उस पर आप हमसे कोई भी क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं, ठीक। तो मैं अब आपको चैप्टर वन पूरा कंप्लीट ही कर दूँ एक ही वीडियो में, कि जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो मैं आपको नेक्स्ट स्टेप भी बता दूँ कि Consonant जोड़ा कैसे जाता है, ठीक। तो मैं आपको ज्वाइनिंग ऑफ स्ट्रोक्स भी बताने जा रहा हूँ। मैं कोई अपने से नहीं पढ़ाना सही, जो भी ये सब है सर आइजैक पिटमैन ने पढ़ाया था, मैं उसी को बुक आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक ना। तो मैं स्टेप बाई स्टेप पढ़ाऊँगा और मैं उम्मीद आप देख सकते हैं, आप किसी भी चैनल में किसी कोचिंग में पढ़ लीजिए, जितना मैं बेसिक आपको पढ़ा रहा हूँ आपको ऐसा कहीं नहीं मिलेगा जितना भी मैंने आपको रूल से पढ़ाया, ठीक। तो अब मैं आपको ज्वाइंट स्ट्रोक्स बताने जा रहा हूँ, एक्सरसाइज थ्री कैसे करेंगे आप, ठीक है। तो ज्वाइंट स्ट्रोक कैसे होता है, अब जैसे मैं आपको बताया था, अभी पी बताया था, पी बताया था, ये ऐसे बताया था आपको मैं पी, अब पी के बाद आ जाएगा टी, जैसे हमको लिखना होगा पी टी, तो आप कैसे लिखेंगे? तो मैं आपको डायरेक्शन में बोला था ना आपको कि डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जैसे पी बनाए थे, ठीक, यहाँ से यहाँ तक हमारा पी हो गया, तो टी हमने कैसे बनाया था, ये हो गया पी आपका। और टी हम कैसे बनाते हैं, टी बनाते हैं ऐसे, तो पी प्लस टी हम बनाना होगा पी टी, तो कैसे बनाएंगे, पी हमने ये डायरेक्शन डाउनवर्ड किया और टी जैसे आप बनाते हैं वहाँ से यहीं इसको जोड़ देंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्या हो गया ये हमारा पी टी। और हमको पी डी जोड़ना होगा तो पी बनाया, फिर इसको डार्क कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा पी डी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ आ रहा होगा कैसे क्या करते हैं। तो अब मैं नेक्स्ट आपको दिखाता हूँ पी और जे जोड़ने का। पी और जे, पी ऐसे बनता है, जे ऐसे बनता है, तो हमने बनाया पी और ये बनाया जे, तो ये क्या हो गया पी जी एच। ठीक, अब हम आपको बनाएंगे बी एफ अगर बनाना तो कैसे बनाएंगे, बी ऐसे बनता है डार्क और एफ ऐसे बनाते हैं, तो बी प्लस एफ क्या होगा, बी हमने ऐसे बनाया और एफ हम आपको बताया डायरेक्शन ये होती है, तो क्या होगा बी एफ। तो ऐसे ही आपको डी और टी एच बनाएंगे, डी बनाए और टी एच बनाए, तो अब ऐसे ही बनाना है आपको। अगर आपको बनाना है एस एच और पी, तो क्या है एस एच ये बना और पी वहीं से आप शुरू कर देंगे तो यहाँ से जोड़ देंगे, तो डायरेक्शन इसीलिए इंपॉर्टेंट है, जो आउटलाइन जिस डायरेक्शन में बनता है उसी डायरेक्शन में बनेगा। तो ये क्या हो गया, ठीक। अब एच डी बनाना, तो एच हमने ऐसे बनाया था आपको, फिर उसी में डी ऐसे जोड़ देंगे। कभी उल्टा सीधा ना करिएगा, ये एच है तो फिर डी ऐसे जोड़ दिए, ये गलत है, ठीक है ना। एच ऐसे तो डी ऐसे बनेगा, एच है फिर टी एच ऐसे बनेगा, एच जे ऐसे बनेगा। हम लिखेंगे एस एच आर एल बनाना है, तीन स्ट्रोक एक साथ बनाना है, तो एस एच हमने ऐसे बनाया, आर डाउनवर्ड बनाया, फिर एल बनाया, ये क्या हो गया S H R L, S H बनाया फिर एम बनाया तो एस एच एम। ये आपको क्या हो, ज्वाइनिंग ऑफ स्ट्रोक भी मैंने आपको पूरा सही से समझा दिया। तो उम्मीद करता हूँ इतना भी आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। आप देख लीजिए किसी भी चैनल में किसी भी कोचिंग इतना अच्छा आपको कोई डिटेल कर दे तो फिर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मुझसे अभी अच्छा कोई समझा। तो मैं देख आपको बताता हूँ, अभी आपको मैंने एक्सरसाइज वन और टू प्रैक्टिस करना बताया कैसे आपको करना है। तो आप पहले एक्सरसाइज वन और टू कॉन्स्टेंट एकदम अच्छे से रट लीजिए, याद कर लीजिए, उसको प्रैक्टिस कर करके खुद याद हो जाएगा। तो बोलिए तो मैं उसकी ट्रिक भी बता देता हूँ याद कैसे आपको करना है। तो आप देख सकते हैं आपको प्रैक्टिस करना हो जब भी हो तो आप एक कोई भी वर्ड उठा लीजिए, जैसे मैंने राइटिंग ये वर्ड उठा लिया, ठीक, राइटिंग। अब देख सकते हैं आप राइटिंग में डब्लू आया तो आप डब्लू बनाए, आर आया तो आर बनाए, आई आपको मैंने नहीं बताया तो आई छोड़ देंगे। फिर मैंने आपको टी बनाया बताया टी कैसे बनेगा, फिर मैंने आपको I N G इंग बताया तो ये कैसे बनेगा। तो आप ऐसे ही ऐसे एक एक वर्ड उठा लीजिए, उसके उसके आउटलाइन आपको यहाँ बनाते चलिए लाइन से, तो आपको याद होता जाएगा।
फिर जब आप Consonants अच्छा से याद हो जाए तो आप एक्सरसाइज थ्री एंड फोर स्टार्ट करिए, थ्री एंड फोर, ओके। तो फिर आपको ज्वाइनिंग ऑफ स्ट्रोक भी अच्छे से आ जाएगा। तो आप जब इतना कुछ कर लेंगे तो फिर आप जब मेरी नेक्स्ट वीडियो देखेंगे मैं उसको आपको वॉवल्स बताऊंगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल चैप्टर है, जिसको भी ये चैप्टर समझ आएगा उसको शॉर्ट हैंड पूरी आगे अच्छे से समझ आ जाएगी। और मैं आपको ऐसे ट्रिक्स से शॉर्ट हैंड ये वॉवल चैप्टर समझाऊंगा कि आप वो एकदम ईजिली समझ जाएंगे। आप किसी भी कोचिंग में कहीं भी ट्रायल दे के आ जाइए, जिस लेवल का मैं आपको समझाने वाला हूँ वॉवल नेक्स्ट चैप्टर वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, क्योंकि जिस टीचर से मैंने पढ़ा था वो बहुत ही अच्छी बेसिक नॉलेज उनको अच्छी थी, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, बहुत ही अच्छे टीचर थे। तो मैं आपको वॉवल भी पढ़ाऊँगा, ठीक। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, और कमेंट भी करिए कि बताइए कैसी वीडियो हेल्पफुल थी कि नहीं थी। और वीडियो अच्छी लगी तो धन्यवाद।